Hello everyone, welcome back my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे ही होंगे। तो गाइस, इस वीडियो में आज मैं आपको सलवार की सिलाई करना सिखाऊंगी। पिछली वीडियो में मैंने इसी सलवार की कटिंग करना आपको सिखाया था और इस वीडियो में मैं salwar की सिलाई करना सिखाऊंगी। तो ये जो वीडियो है गाइस, ये खास मैंने बिगिनर्स के लिए बनाई है, जो उनको थोड़ी बहुत सिलाई करने में प्रॉब्लम होती है। उनको क्या प्रॉब्लम होती है, जब वो बेल्ट अटैच करते हैं तो जो उनकी प्लीट्स होती हैं वो एकदम परफेक्ट नहीं बैठती। दूसरी बात, जब वो नेफा फोल्ड करते हैं तो उसमें झोल आता है, बिल्कुल भी फिनिशिंग नहीं आती है। तो इसीलिए ये मैं वीडियो बिगिनर्स के लिए लेकर आई हूँ, क्योंकि इस वीडियो को मैंने बहुत ज्यादा डिटेल में बताया है। इस वीडियो को पूरा देखें तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे। अगर वीडियो आपको सच में पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी ही मिल जाए।
तो गाइस सबसे पहले हम बेल्ट बनाएंगे। तो हमारी बेल्ट में ये थोड़ा देखिए 6 इंच चौड़ा जोड़ आया था, तो इस पट्टी को हम रखेंगे इस तरीके से और यहाँ से हम इसे सिलाई लगाकर अटैच कर लेंगे। अगर आपका जोड़ नहीं है तो आप जैसे मैं अभी बाद में सिलाई लगाऊंगी वैसे ही आप नॉर्मल सिलाई लगा लेंगे। तो इसमें जोड़ आया तो हमने सिलाई लगा ली है। उसके बाद देखिए यहाँ से नखून से प्रेस करेंगे और यहाँ पर एक पैर की सिलाई लगा लेंगे इसके ऊपर, देखिएगा इस तरीके से गाइस। तो इस तरह से हमने ये सिलाई भी लगा ली है इस तरह से। उसके बाद गाइस देखिए हम इसको नखून से प्रेस करेंगे, अच्छे से सिलाई लग गई। अब हम इसको डबल फोल्ड कर लेंगे। देखिए इस तरह से दोनों को बराबर करेंगे और ऊपर से हम अपने किस तरीके से हमें इसको फोल्ड करना है वही मैं आपको बताने वाली हूँ। तो मैं इंची टेप से नाप के आपको दिखा देती हूँ। तो गाइस जो हमने नेफा फोल्ड के लिए यहाँ पर कपड़ा लिया था वो हमने 2 इंच लिया था, ऊपर जो नेफा फोल्ड के लिए लिया था यहाँ से आधा इंच हम ऊपर लेंगे जब हमारा ये फोल्ड हो जाएगा तो 1.5 इंच का हमारा नेफा फोल्ड होगा। आधा इंच अंदर जाएगा इस तरीके से देखिए, तो हमारा जो नेफा है वो 1.5 इंच का यहाँ से आ जाएगा। ये हमारी जो चौड़ाई है ये वो 1.5 इंच की आ गई है गाइस। तो देखिए इंची टेप से ऊपर से नापेंगे तो ये हमारा आधा इंच पे लगाया, यहाँ से नापेंगे ये हमारा देखिए 2 इंच पर आ गया है। इस तरीके से हम यहाँ तक तो देखिएगा गाइस, यहाँ तक हम लॉक करेंगे, यहाँ से हम सिलाई नहीं करेंगे, फिर नीचे से सिलाई करेंगे इस तरीके से। तो चलिए सिलाई कर लेते हैं। ऊपर से हम देखिए यहाँ से लॉक करेंगे इसको और थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे और इस तरीके से आगे को खींच लेंगे धागे को और यहाँ से हम इसकी लॉक करते हुए सिलाई लगा लेंगे। और जो धागा हमारा खिंच गया उसको हम कैंची से अभी हैंड टू हैंड काट लेंगे ताकि हमें आगे सिलाई लगाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इस तरीके से हम देखिए सिलाई लगाते हुए इस पर सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से नीचे भी हम यहाँ से लॉक करेंगे ताकि हमारी जो सिलाई बाद में निकले नहीं। उसके बाद देखिए इसको हम इस तरह से पलटेंगे, सिलाई लग गई। अभी हम इसको बीच से इस तरह से करते हुए बीच सेंटर से नखून से अच्छे से प्रेस कर लेंगे गाइस। उसके बाद देखिए मैं आपको बता देती हूँ, 2 इंच हमारा नेफा फोल्ड आएगा और 1.5 इंच का हमारा नेफा बैठेगा। तो यहाँ से हमने जो निशान लगाया है दूसरा वो 3.5 इंच पर नीचे हमने लगा लिया। देखिए इस तरीके से इस तरह से, तो ये हमारा 1.5 इंच हो गया है। तो यहाँ से हमारा पहले हम इस पर सिलाई लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से। तो अभी तो हमारी किनारी है, कन्नी है इसमें, तो हम इसको फोल्ड नहीं करेंगे। अगर आपकी कन्नी नहीं है तो इस तरह से आप बारीक फोल्ड कर लें अंदर की तरफ और सिलाई लगा लें। तो हमारी कन्नी है तो हम इसी तरीके से इसकी एक पैर की दूरी पर सिलाई लगा लेंगे नीचे तक, जहाँ तक हमने यहाँ से 3.5 इंच पर निशान लगाया, मतलब नीचे हमारा 1.5 इंच, ऊपर 2 इंच, तो हमारा हो गया टोटल 3.5 इंच। तो इस तरह से दोनों साइडों में हमने सिलाई लगा ली है गाइस। अभी हम नेफा फोल्ड करेंगे। तो क्या होता है, आपके नेफे में झोल आता है, फिनिशिंग नहीं आती है, तो हम नेफा किस तरीके से फोल्ड करेंगे वही आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए ये तो इस तरह से हम नॉर्मली फोल्ड कर देते हैं, लेकिन आपको मैं जो बताऊँगी इसमें ट्रिक, वो ये ट्रिक है कि आपके नेफे में बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा। तो देखिए हमने पहले इसको सीधा कर लिया है, बिल्कुल सीधी साइड है हमारी ऊपर। इस तरह से देखिए किस तरीके से हम नेफा फोल्ड करेंगे जो झोल ना आए। तो हम इंची टेप ले लेते हैं, हमने 2 इंच लिया था ना नेफा फोल्ड के लिए यहाँ पे कपड़ा, तो इंची टेप को इस तरह से रखेंगे। देखिएगा ये हमारा 2 इंच आ गया है, ये 2 इंच हमारा नेफा फोल्ड हो जाएगा। यहाँ से आधा इंच अंदर की तरफ दबाव में आ जाएगा। इसी तरीके से हम सब जगह निशान लगा लेंगे, 2 इंच और आधा इंच। जितना भी आपने नेफा फोल्ड के लिए कपड़ा रखा हो वहाँ पर निशान लगाएं, आधा इंच अंदर मार्जिन के लिए रख लें। तो हम पहले 2 इंच लगाएंगे, फिर हम आधा इंच लगाएंगे। इसी तरीके से हम पूरी बेल्ट में अपने निशान लगा लेंगे। निशान लगाने से क्या होगा, जब मैं अभी फोल्ड करूँगी तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे। देखिए आधा इंच हमारा अंदर की तरफ फोल्ड होगा और ये हमारा 2 इंच पे जो हमने ये निशान लगाया ये हमारा इस तरह से फोल्ड हो जाएगा। इससे क्या होगा, हर जगह से हमारा कपड़ा बिल्कुल बराबर फोल्ड होगा। इस तरीके से हम फोल्ड करते हुए अपने नेफे को फोल्ड कर लेते हैं गाइस। देखिए इस ट्रिक से अगर आप नेफा फोल्ड करेंगे, अगर आप बिगिनर्स भी हैं ना गाइस, तो सच बताऊँ ना आपके नेफे में बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा। लेकिन एक बात और बता देती हूँ, जब आप इस तरह से इसको फोल्ड कर रहे हैं गाइस, तो आप जब सिलाई लगाएं तो कपड़े को बिल्कुल भी नहीं खींचना है। जहां हमारा कपड़ा बैठा है ढीले हाथ से वहीं पे हमें उसे बिठाना है। देखिए यहाँ से हम ये जो हमने चौक से निशान लगाया इनको इस तरह से नाखून से प्रेस करेंगे और ये जो आधा इंच पर हमने निशान लगाया इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। इसको देखिए ये थोड़ा लूज़ है तो इसको लूज़ ही रहने देंगे, इसको अपनी तरफ नहीं खींचेंगे वरना झोल फिर भी आ जाएगा। तो इस तरह से देखिए हमारा क्या होता है, कहीं कहीं से तो हमारा जो नेफा होता है, देखिए मैं बताती हूँ आपको, चौड़ा हो जाता है, कहीं से नेड़ा हो जाता है, कभी यहाँ से चौड़ा हो गया, यहाँ से नेड़ा हो गया, फिनिशिंग भी नहीं दिखती, झोल आ जाता है। इस तरह से आप निशान लगाकर नेफा फोल्ड करेंगे तो आपके नेफे में बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा। देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा जो नेफा भी फोल्ड हो गया गाइस। तो ये आपके लिए एक खास ट्रिक थी बिगिनर्स के लिए। देखिए हमारा नेफा फोल्ड हो गया। अभी जो हम जहाँ से नाड़ा डालते हैं यहाँ से देखिए हम इसको डबल करेंगे, यहाँ से फोल्ड करेंगे और पीछे देखिए यहाँ पर बैक साइड में यहाँ पर जब फोल्ड हुआ है हमारा, जहाँ से बंद साइड है वहाँ पर एक कट लगाएंगे, इसको फिर एक बार फोल्ड करेंगे, मतलब 4 फोल्ड करेंगे। यहाँ पर हमारी 2 साइडें आ गई हैं। देखिए जब हमने इसको 4 फोल्ड किया तो दोनों में हम इस तरीके से कट लगा लेंगे। देखिएगा तो गाइस हमारी जो बेल्ट है देखिए पीछे आ गया है एक कट और 2 कट हमारे देखिए यहाँ आ गए, एक ऊपर आ गया है और एक इधर हमारे नीचे साइड में आ गया है। तो गाइस अभी हमारी बेल्ट तैयार हो गई है। अब हम अपनी कलियाँ ज्वाइन करते हैं। तो देखिए हमारी ये दोनों पॉइंट हैं और ये हमारी चारों कलियाँ हैं। तो किस तरह से हम कलियाँ ज्वाइन करेंगे, पहले 2 कली को हम एक साइड रख देते हैं, ये 2 पॉइंट हैं, इसमें से भी एक पॉइंट निकाल कर हम एक साइड रख देते हैं। हमारी जो ऊपर सीधी साइड है, नीचे उल्टी साइड है। अब हम अपनी कली ले लेते हैं। देखिए जो हमारी कली की जो उल्टी साइड है वो ऊपर रहेगी और सीधी साइड नीचे रहेगी, मतलब दोनों सीधी साइड आपस में मिली रहेंगी और सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से। दूसरी साइड में भी हम कली रखेंगे। देखिए हमने जब कटिंग किया था तो हमने निशान लगा लिया था रॉन्ग साइड में, उल्टी साइड में, जिससे हमें कली जोड़ने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो और सिलाई लगा लेंगे। इसी तरीके से हम दूसरे वाली पौंचे को इसमें कलियाँ जोड़ लेंगे। देखिए इस तरह से रखेंगे हम, पहले ऊपर वाली कली को हम इधर की साइड में रखेंगे, देखिए इस तरीके से, और सिलाई लगा लेंगे। दूसरी कली को हम उधर की जो नीचे कली थी हमारी वो उधर की साइड रखेंगे और इसमें भी सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से। देखिएगा सिलाई लगाकर हम अपनी कलियाँ अटैच कर लेंगे गाइस। तो गाइस हमने अपनी दोनों कलियाँ देखिए अटैच कर ली हैं, सिलाई लग गई है हमारी। अभी हम देखिए पूरा इसको मैं बिछा के दिखा देती हूँ किस तरीके से हमारा ये फाइनल लुक आया है। कलियाँ ज्वाइन करने के बाद अच्छे से इसको बिछा लेंगे। दूसरे पर्दे में भी हमने कलियाँ ज्वाइन कर ली थी। अभी उल्टी साइड नीचे है और सीधी साइड ऊपर है, तो दूसरी कली की दूसरे पौंचे की हमारी उल्टी साइड ऊपर है और सीधी साइड नीचे है, मतलब दोनों को आपस में सीधी साइडें मिला लेनी है। इस तरीके से सिलाई लगाकर इसका जो आसन है उस पर सिलाई लगा लेंगे गाइस। दोनों मतलब कलियों सलवार के जो हमारे पाँचे हैं दोनों को आपस में मिलाते हुए रखेंगे और क्रोच एरिया मतलब जो हमारा आसन है यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। आप म्यानी अटैच करें तो म्यानी अटैच कर लें। तो चलिए मैं मशीन पर सिलाई लगाकर आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से देखिए हम दोनों क्रोच एरिया में ये सिलाई लगा लेंगे। दूसरे में भी हम इसी तरीके से देखिए सिलाई लगाएंगे, यहाँ पर रखेंगे बराबर और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। दोनों हमने आसन की सिलाई लगा ली है गाइस। अभी हम क्या करेंगे देखिए दोनों को हमने सिलाइयों को इस तरह से मिला लिया है। देखिए इस तरीके से जैसे हम साइडें बंद करते हैं सलवार की, वैसे ही हमने अपने आसन को मिलाते हुए रखा है। मैं यहाँ पे देखिए मैंने आसन जो मिला के रखा है, यहाँ पर मैं क्या करने वाली हूँ, यहाँ से मैं पहले तो इसको बराबर कर लेते हैं। यहाँ से देखिए थोड़ी सी दूरी पर हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। इससे क्या होता है जब हम बेल्ट अटैच करते हैं ना गाइस, यहाँ से सिलाई क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि हम बेल्ट अटैच करेंगे और जब प्लेट्स डालेंगे उसमें तो हमें प्रॉब्लम नहीं होगी, तो इसलिए थोड़ी सी दूरी पर 2-2 इंच की दूरी से हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। और जो हमारी देखिए सिलाई है आसन वाली वो बिल्कुल आपस में मिली होनी चाहिए, इतनी दूरी से हमने सिलाई लगा लेनी है। इस तरीके से गाइस हमारी जो है सिलाई लग गई है इस तरह से आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए गाइस हम क्या करेंगे, अपनी प्लेट्स डालेंगे। तो बैक साइड में डालेंगे, तो हमारी 4 कली हैं तो प्लेट्स हम किसी भी साइड में डाल सकते हैं, बैक साइड किसी भी साइड को बना सकते हैं। 2 इंच की इधर लेंगे और 2 इंच की इधर लेंगे। देखिए इधर भी 2 इंच, इधर भी 2 इंच की हम ये प्लेट्स डाल लेंगे इसमें। यहाँ से इस तरह से फोल्ड करते हुए रखेंगे इसको यहाँ से और सिलाई लगा लेंगे दोनों में इस तरह से। देखिए जहाँ से हमने 2-2 इंच पर निशान लगाए थे गाइस, तो इस तरह से हमने ये सिलाई पर वो प्लेट्स डालनी है गाइस। अभी हम इसमें अपनी बेल्ट अटैच करेंगे, तो किस तरीके से करेंगे देखिएगा। जो हमारा देखिए ये वाला ये नाड़े वाला साइड है जहाँ से हम जारबन डालते हैं, वहीं से हमारे जो पीछे कट लगाया था हमने इसको डबल फोल्ड करके उस कट को हम क्या करेंगे इधर रखेंगे बैक साइड में, बीच सेंटर में रखेंगे बिल्कुल इस तरह से, और एक पिन की सहायता से, आल पिन की सहायता से इसको अटैच कर लेंगे गाइस। उसके बाद गाइस देखिए जो दूसरा हमने कट लगाई थी ना दो, उसको 4 फोल्ड करके देखिए एक कट इधर आ रहा है हमारा और एक कट हमारा उधर की साइड आएगा। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, अच्छे से समझा देती हूँ, ये आ रहा है। तो अभी हमें क्या करना है, इस कट से लेके उस कट तक हमें सिलाई लगानी है। देखिए इस कट से लेके उस कट तक। तो चलिए हम इसको अच्छे से रखेंगे पहले बराबर करते हुए और सिलाई लगा लेंगे। सिलाई हमें आधा इंच की दूरी पर लगानी है, क्योंकि हमने मार्जिन में आधा इंच दिया था। इस तरीके से हम इसे सिलाई लगाकर अपनी बेल्ट को बैक साइड से अटैच कर लेंगे गाइस। इस तरीके से इस वाले कट तक देखिए, जो कट है हमारा इस कट तक, एक कट हमारा बीच सेंटर में है, दो कट हमारे साइड में आ गए। तो हमारी बैक साइड से तो हमारी जो बेल्ट है वो अटैच हो गई है। अब हम आगे की तरफ से अपनी प्लेट से डालेंगे। तो हमने जैसे ही पीछे 2-2 इंच की प्लेट से डाली थी, वैसे ही हम 2 इंच पर यहाँ से प्लेट से डालेंगे। देखिए ये हमारी प्लेट्स हो गई। बाकी जो हम प्लेट से डालेंगे 3 इंच पर डालेंगे। क्यों डालेंगे? देखिए इस प्लेट्स को हम यहाँ से रखेंगे, 2 इंच पर निशान लगाएंगे तो हमारे कितना गैप आ रहा है, 3 इंच का आ रहा है ना। प्लेट्स हमारी 2 ही इंच की रहेगी, लेकिन जब इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ से रखेंगे, देखिए इतनी दूरी से नीचे वाली प्लेट्स की लास्ट तक, तो हमारा ये 3 इंच ही बैठेगा। तो पहले प्लेट्स तो पहले निशान जो हम लगाएं वो 2 इंच पर लगाएंगे एक एक निशान, और बाकी सारे निशान हम लगाएंगे 3-3 इंच की दूरी पर। और कहाँ तक ये निशान हमें लगाने हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो इस तरह से निशान लगाते चले जाएंगे। देखिए निशान हमें लगाना है जहाँ तक हमारी बेल्ट का लास्ट हुआ था। बैक साइड से हमने बेल्ट का लास्ट किया था यहाँ तक हम देखिए ये हमारी, तो यहाँ तक हम निशान लगाएंगे। लास्ट में हमारा देखिए 2 इंच बच रहा है, तो इसको हम ऐसे ही रहने देंगे। लास्ट की प्लेट्स में क्या होता है, जब हम प्लेट्स डालते हैं कोई चौड़ी या कम हो जाती है तो उसको हम एडजस्ट कर लेते हैं लास्ट वाले को, तो हमने 2 इंच है फिर 2 इंच ही रहने देंगे। इसी तरीके से हम दूसरी साइड में भी 3-3 इंच की दूरी पर इस तरह से निशान लगा लेंगे। पहला निशान हमने 2 इंच पर लगाया था, बाकी हम सारे 3-3 इंच की दूरी पर लगा लेंगे पूरे में इसी तरीके से, और वहाँ तक जहाँ तक हमारी बेल्ट जॉइन थी। तो गाइस अभी हमने जो देखिए प्लेट्स डाली है, ये हमने जो 2 इंच पर निशान लगाया था वो वाली डाली है। अभी हम इसमें अपनी बेल्ट को अटैच करेंगे। बेल्ट हम यहाँ से आगे की साइड से अटैच करेंगे। देखिए ये यहाँ से जहाँ से ओपन है हमारी, यहाँ से बीच सेंटर से बिल्कुल रखेंगे, मतलब जो जॉइंट है हमारी बेल्ट का वो बिल्कुल बीच सेंटर से हमारे आसन वाले यहाँ से फिटिंग से एकदम मिला होना चाहिए। जो हमारी आसन वाली सिलाई है वहाँ से हमारी ये बिल्कुल सिलाई से सिलाई मिली होनी चाहिए गाइस। अभी हम क्या करेंगे, जो हमने निशान लगाया 3 इंच पे, यहाँ से हम इसकी दूसरी प्लेट्स डालेंगे। कहाँ हमें इस प्लेट्स को लगाना है, देखिए यहाँ लगाना है। कितनी दूरी पर लगाना है, आधा इंच की दूरी पर। उस प्लेट से देखिए हमारी जो एक फिंगर है ये आराम से यहाँ पर बिल्कुल बराबर बैठ गई है, मतलब आधा इंच की दूरी पर हमारी दूसरी प्लेट्स हम इसी तरीके से हम अंदाजे से डालते चले जाएंगे। तो इस तरह से देखिए हम यहाँ से इस तरह से लगाते चले जाएंगे। अभी हमने जो निशान लगाए हैं इसी तरीके से हम अपनी ये प्लेट्स डालते चले जाएंगे। देखिएगा जो ऊपर वाली बेल्ट है इसको हटाएंगे फिर लगाएंगे। आप चाहें तो इसको पहले प्लेट से डाल लें, बाद में बेल्ट अटैच भी कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है उसमें डबल डबल काम हो जाता है, बाद में बेल्ट भी ज्वाइन करनी रहती है, तो हम एक साथ इसमें प्लेट से डालते चले जाएंगे गाइस। इसमें थोड़ा देखने में भी लुक अच्छा होता है, फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आ जाती है, साथ साथ डालते हैं। और फिर हमें ये भी अंदाज़ा रहता है कि हमारी जो लास्ट वाली प्लेट है वो कितनी डलनी है, मतलब कितना कपड़ा एक कभी कभी तो बराबर हमारा पूरा बैठ जाता है परफेक्ट, कभी कभी छोटा बड़ा हो जाता है। देखिए लास्ट वाली हमारी जो है ये इस तरह से जो हमारा निशान है यहीं से हम यहाँ से लेंगे। देखिए जो हमारा अंगूठा होता है ना, इससे हम अंदर की तरफ इसको खिसकाएंगे लास्ट वाली को। अगर आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही लास्ट वाली प्लेट को, तो जो हमने बेल्ट पीछे की बेल्ट को अटैच किया था वहाँ से थोड़ी सी सिलाई को आप निकाल कर इसको अच्छे से परफेक्ट बिठा लें, उसके बाद आप सिलाई भी लगा सकते हैं। लेकिन हमने इसी तरीके से लगा ली, हमने कोई सिलाई विलाई नहीं निकाली है। इस तरह से लगाएंगे, और अपनी सिलाई लगाते हुए चले जाएंगे। देखिए हमारी सारी जो है एक साइड की जो प्लेट्स हैं वो हमारी डल गई हैं। देखिए एकदम फिनिशिंग के साथ सारी बराबर हैं गाइस, कोई छोटी बड़ी नहीं है। आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी बराबर आई हैं। हमने सिर्फ अंदाजे से लगाई हैं और चौक से हमने पहले ही इंची टेप से निशान लगा लिया। अभी इधर की साइड से लगाएंगे इस तरह से, देखिएगा। दूसरी साइड की भी हम इसी तरीके से लगाएंगे। पहले हमारी 2 इंच की है तो 2 इंच पर इस तरह से देखिए बिल्कुल बराबर मिलाएंगे सिलाई से और इसको अटैच कर लेंगे गाइस। देखिए अब दूसरी इस तरह से जो 3 इंच पर लगाई थी उसको भी हम इसी तरीके से देखिएगा लगाएंगे, आधा इंच की दूरी पर रखेंगे इसको। जब हम प्लेट्स डाल रहे हैं तो थोड़ी सी ही इसको अटैच करनी है, ज़्यादा आगे तक सिलाई नहीं लानी है, वरना क्या होता है हमारी जो प्लेट्स हैं वो एकदम बेकार हो जाती हैं। इस तरह से देखिए हमारी जो लास्ट वाली 2 बची थी अभी इनको भी देखिए लास्ट में एक बची है। तो ये जो हमारा अंगूठा होता है ना हाथ का, इससे अंदर की तरफ इस तरह से कपड़े को खिसकाते हैं। देखिए इससे क्या होता है एकदम बराबर परफेक्ट बैठ जाता है। देखिएगा मैं फिर से बताती हूँ, इस तरह से लेंगे और इसको इस तरह से बिठा देंगे। देखिएगा इस तरीके से ये अंगूठे से अंदर की तरफ आराम से इस तरह से बैठ जाता है। लास्ट वाली प्लेट अभी हमारी ये गाइस डल गई है, देखिए इस तरीके से। तो हमने दोनों साइड में अपने प्लेट्स डाल ली हैं गाइस, आप देख सकते हैं एकदम फिनिशिंग के साथ दोनों साइड में डल गई हैं। तो मैं सलवार को पहले सीधा करके आपको दिखा देती हूँ। देखिए एकदम ब्यूटीफुल सी फिनिशिंग के साथ हमारी प्लेट्स डाली है। एक बार आप इस तरीके से डाल के देखिएगा, आपकी सलवार में बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। अभी हम नीचे मोरी पट्टी अटैच करेंगे, तो हमने बुकरम पट्टी ले ली है तो 2 इंच चौड़ी है। इस तरीके से हम इसको इसके ऊपर रखेंगे और सिलाई लगाते हुए इसको हम अटैच कर लेंगे। तो गाइज अगर आपने सलवार कटिंग का वीडियो नहीं देखा तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और एंड स्क्रीन पे भी मैंने इसको लगा दिया है। देखिए अटैच करेंगे, दूसरी पट्टी को भी हम इसी तरीके से रखेंगे और यहाँ से सिलाई लगाकर अटैच कर लेंगे। अभी देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हमारा बुकरम से बाहर निकला हुआ उसको हम कटिंग कर लेंगे, जो एक्स्ट्रा है हमारा। इसी तरीके से हम दूसरे कपड़े को भी कटिंग कर लेंगे गाइज। तो गाइस अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए हम अपनी बुकरम पट्टी को अपनी सलवार के नीचे रखेंगे मोहरी पर। देखिए बराबर करके नहीं रखेंगे, थोड़ा पट्टी जो है हम एक्स्ट्रा ही लेते हैं इस तरीके से देखिए, और सिलाई लगा लेंगे। एक पैर की दूरी पर हम सिलाई लगाएंगे गाइस, देखिए इस तरीके से हमने पट्टी अटैच कर ली। इसी तरीके से दूसरी पट्टी भी अटैच कर लेंगे। दोनों पट्टी हमारी अटैच हो गई। नकून से अच्छे से प्रेस करेंगे इसको, अंदर की तरफ रॉन्ग साइड में हम इसको फोल्ड कर देंगे। पट्टी हमने सीधी तरफ से रखी थी, उल्टी तरफ फोल्ड कर ली थी। दोनों पट्टी हमने इस तरह से फोल्ड कर ली है। अभी हम क्या करेंगे, देखिए एक पैर की दूरी पर हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। देखिए यहाँ पर ऊपर भी और नीचे भी एक पैर की दूरी पर। पीछे से देखिए एक पैर की दूरी यहाँ आएगी, यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और नीचे से यहाँ आएगी। दोनों सिलाई ये लगा लेंगे। जो एक्स्ट्रा है हमारा साइडों से वो हम काट लेंगे बुकरम को, क्योंकि हमने सिलाई लगा ली है गाइस दोनों। तो इस तरीके से देखिए गाइस हमारी जो सिलाइयाँ लग गई। अब हम क्या करेंगे, नीचे किनारे पर सिलाई लगाएंगे और ऊपर भी किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों मोहरी में हमने जो हमारी पहुँचे हैं हमने दोनों पे ऊपर सिलाई लगा ली। अब हम यहाँ पर बड़ा बड़ा जिग जैग बनाएंगे। देखिए इस तरीके से उल्टी तरफ से समझा देती हूँ, क्योंकि सीधी तरफ लगाऊंगी तो निशान के चौक, ये चौक जो है हमारा अच्छे नहीं लगेंगे जो निशान है। बाद में हम इसमें छोटा छोटा सा इस तरह से जिग जैग बना लेंगे। तो देखिए उल्टी तरफ मैंने इसलिए समझाया ताकि निशान सीधी तरफ बिल्कुल देखने में अच्छे नहीं लगेंगे। अभी हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। देखिए हमने अपने पोंचे बना लिए हैं गाइस, आप देख सकते हैं इसी तक के जैसे मैंने आपको बताया उसी के अकॉर्डिंग हमने बनाया। आप यहाँ तो चाहें जो नीचे के कॉलम है उनमें भी जिग जैग बना सकते हैं, बट मैंने नहीं बनाया है क्योंकि फिर ज़्यादा ओवर हो जाता। जितनी आप मोरी रखें 6-7 उतनी आप रख लें। हमें 6 इंच की मोरी चाहिएगी तो हम 6 इंच पर इस तरह से निशान लगाएंगे और इस निशान को हम यहाँ तक ले जाएंगे। देखिए इस तरह से ले जाएंगे और सिलाई लगा लेंगे। यहाँ से हम देखिए पूरे में सिलाई लगाकर अपनी साइडें बंद कर लेंगे गाइस, देखिएगा। तो चलिए मैं आपको साइड बंद करके दिखा देती हूँ मशीन पर। इस तरीके से हम रखेंगे, 2-3 बार इसको लॉक करेंगे अच्छे से और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। दूसरी साइड में भी हम देखिए 6 इंच पर निशान लगाएंगे मोरी का और यहाँ पर भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो हमारी साइड गाइस बंद हो गई। अभी जो हमारे साइड का कपड़ा होता है एक्स्ट्रा उसको हम निकाल देंगे। देखिए एक साथ करके कटिंग कर देंगे दोनों मोरी का। इस तरीके से साइडों का कपड़ा दोनों साइड का हम इस तरह से कटिंग कर लेंगे गाइस। तो गाइस हमारी जो सलवार एकदम बन के रेडी हो गई है। इसको मैं सीधा करके दिखा देती हूँ आपको। देखिए हमारी जो सलवार एकदम परफेक्टली बन के रेडी हो गई है। तो गाइस मैं इसका आपको फाइनल लुक भी दिखाने वाली हूँ। उससे पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ जो हमारी सलवार है एकदम बन के रेडी हो गई। अभी मैं बता देती हूँ। देखिए आप यहाँ पर ना ऊपर यहाँ पर एक पैर की सिलाई लगा लें। हम पीछे ओवरलॉक करेंगे तो अभी मैं बाद में सिलाई लगा लूँगी इसकी, जब हम ओवरलॉक कर लेंगे। तो आप नहीं कर रहे हैं तो लगा लें। देखिए फाइनल लुक आप देख सकते हैं कितना एकदम खूबसूरत सा है और हमारी सलवार एकदम फिनिशिंग के साथ बन के रेडी हो गई है गाइस। तो गाइस अगर आपको वीडियो सच में पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तब भी कमेंट करें, अगर आपको वीडियो में कुछ भी समझ में नहीं आया तब भी आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं गाइस, ताकि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से समझा सकूं। अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं अपनी पसंद के तो तब भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो आपकी पसंद की लेकर आऊँ। तो गाइस प्लीज़ मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, मैं बहुत मेहनत करती हूँ गाइस। वीडियो पूरा देखने के लिए शुक्रिया।